हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, नमस्ते, स्वागत है आप सभी का IAS PSC SOLUTION में। तो देखिए आज हमारा General Science का दूसरा भाग है, दूसरा पार्ट है ये हमारा, ठीक है। इससे पहले एक पार्ट हमारा हो चुका है, तो इसका भी सेपरेट प्लेलिस्ट बना दिया जाएगा और हमारा यह प्रयास होगा कि 2000 से ज़्यादा प्रश्नों को हम लोग करें साइंस में। एंड, uh, सॉरी, बहुत लोग बहुत देर से इंतज़ार कर रहे थे। चलिए सभी लोग धीरे धीरे आ जाइए, सब लोग जल्दी से फटाफट से आ जाइए और जितना हो सके वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दीजिए। इसमें मिक्स क्वेश्चन होता है। देखिए सबसे ज़्यादा अब क्वेश्चन जो है हम लोगों को फोकस जो करना है वो साइंस और करंट अफेयर के ऊपर करना है, ठीक है। तो BPSC और CDPO exam को ध्यान में रख करके ये सीरीज लाया जा रहा है और प्रत्येक वीडियो में 50 क्वेश्चन होगा जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और जीव विज्ञान, बायोलॉजी सभी को कवर करेगा, ठीक है। तो जल्दी से फटाफट आ जाइए। Yes, good evening, good evening, नमस्ते, सब लोग धीरे धीरे आ रहे हैं। तो ये रहा बाबू आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, कृत्रिम उर्वरक में सामान्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस और एक तीसरा तत्व कौन सा होता है? कहा यह जा रहा है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो कृत्रिम उर्वरक होता है, ठीक है, उसमें सामान्य रूप से कुछ तत्व होते हैं, नाइट्रोजन होता है, फास्फोरस होता है, ठीक है। इसके अलावा और कौन सा तत्व होता है? सोडियम, कैल्शियम, पोटेशियम या बेरियम। क्वेश्चन नंबर वन, देखिए बाबू इसका सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, ठीक है। सी जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं, पोटेशियम। पोटेशियम का काम क्या होता है? अगर आपसे पूछे कि जो उर्वरक है, इस उर्वरक में देखिए जो यूरिया होता है उसमें सबसे ज्यादा नाइट्रोजन होता है, ठीक है। यूरिया जो उर्वरक होता है उसमें सबसे ज्यादा नाइट्रोजन की मात्रा होती है। पोटेशियम का क्या कार्य होता है? तो पोटेशियम का मेन काम होता है कि पौधों में सूखे के झटके से बचाना, ठीक है। जो पौधे होते हैं, ठीक है, चाहे वो धान का पौधा हो या गेहूं का पौधा हो या जिस चीज का पौधा हो, ठीक है, उस पौधे को सूखे से बचाना, ठीक है। और इसका जो भूसा होता है बाबू, जैसे गेहूं है तो गेहूं जब हम लोग उसका अनाज निकाल लेते हैं, जब उसका अनाज हम लोग निकाल लेते हैं तो वो भूसा बन जाता है, इसका जो डंठल होता है इसका भूसी बनता है। तो ये जो भूसे होते हैं इसमें चमक लाने का काम यही पोटेशियम करता है, इसमें चमक लाने का काम। साथ ही इसके जो डंठल हैं, जो पार्ट्स हैं, इसको मजबूती भी पोटेशियम ही प्रदान करता है। और साथ ही साथ हमें पता है कि जो पेड़, जो पौधे होते हैं, जो अनाज के पौधे होते हैं, इसमें कीट पतंग भी इस पे लगते हैं। अब कीट पतंग लगेंगे तो जाहिर सी बात है कि ये कमजोर होगा, तो कीट पतंग से भी लड़ने के लिए मजबूती ये पोटेशियम ही प्रदान करता है, ठीक है, पोटेशियम ही प्रदान करता है। अब हाँ, अब अगर हम लोग बात करें कि नाइट्रोजन क्या करता है, फिर नाइट्रोजन क्या करता है, तो नाइट्रोजन पौधों में हरा रंग का निर्माण करता है। ध्यान दीजिएगा कि नाइट्रोजन जो होता है ये हरा रंग, ठीक है, हरा रंग प्रदान करता है, पौधे में हरा रंग का निर्माण ये करता है। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक जो पत्तियां हैं उनमें सरसता लाना इसका काम होता है, नाइट्रोजन का काम होता है। पौधे के विकास में मदद करता है नाइट्रोजन, ठीक है। फसल के पकने की अवधि की समय जो है वो बढ़ा देता है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि यूरिया जो उर्वरक होता है अगर फसलों में दे देते हैं तो ज्यादा दिन तक हरा रह जाता है, है ना, ज्यादा दिन तक हरा रह जाता है, पकता नहीं है जल्दी से, तो ये भी बढ़ा देता है। साथ ही प्रोटीन में, प्रोटीन में भी ये सहायक होता है, ठीक है, प्रोटीन निर्माण में भी ये सहायक होता है। जबकि यहां पर अगर हम लोग फास्फोरस की बात करें, ठीक है, यहां पर अगर हम फास्फोरस की बात करें कि फास्फोरस फिर क्या करता है, तो पौधों की जड़ों का विकास करता है, ठीक है, पौधों के जो जड़ होते हैं, ठीक है, जो जड़ होते हैं, पौधों की जड़ होते हैं, उसको विकास करता है, जड़ों का विकास, जड़ों का विकास कौन करता है, फास्फोरस करता है, ठीक है। चलिए, तो इतना उम्मीद करता हूं कि समझ में आ गया होगा आप लोगों को। हाँ, घटपर्ण, यस रोशन कुमार, बहुत बढ़िया। इसके बाद है एक दूसरे के अंदर चिपके हुए दो मगों को ठंडे पानी के उपयोग से आप कैसे अलग करेंगे। एक तस्वीर आपको दिखाता हूं। सबसे पहले इस तस्वीर को देखिए, इस तस्वीर को देखिए और मान लिया कि ऐसा ही होता है, मग होता है, और ये जो मग है आपके घर में भी, आपके आ, साथ भी कभी ऐसा हुआ होगा कि दो मग को आपने ऐसे करके और रख दिया और ये जो है निकल ही नहीं रहा है, चिपका हुआ है, ठीक है, ये जो है ये दोनों चिपके हुए हैं इस टाइप से, है ना। ये अगर ऐसे चिपका हुआ है, ये ऐसे चिपका हुआ है और इसको अलग करना है, ठीक है, इसको ऐसे अलग करना है तो हम क्या करेंगे। देखिए अब पीछे क्वेश्चन में आते हैं। कहा जा रहा है कि एक दूसरे के अंदर चिपके हुए दो मगों को ठंडे पानी के उपयोग से आप कैसे अलग करेंगे। क्वेश्चन नंबर दो, देखिए इसका सही आंसर होगा अंदर के मग में ठंडा पानी डालकर, है ना। मग में अंदर का जो मग होगा, ऊपर वाले में डालने से कोई फायदा नहीं है, ठीक है। ये ऊपर मान लिया कि ये चिपका हुआ है, ठीक है, ये चिपका हुआ है इसके ऊपर, तो इसमें हमें पानी डालने से कोई फायदा नहीं है। हमें पानी किसमें डालना है? अंदर वाले में डालना है, ठीक है, अंदर वाले वाले में पानी डालना है, तब निकल जाएगा आसानी से। ये सब, हाँ बिल्कुल, ये सब तो घर में करते होंगे आप लोग, है ना। तो इसका सही आंसर होगा, देखिए होता क्या है कि जब किसी वस्तु में ऊष्मा की मात्रा बढ़ जाती है तो उस वस्तु के अणुओं की गति तेज हो जाती है, ठीक है। इसके अणुओं की गति जो है, अणुओं की गति, अणुओं की गति तेज हो जाती है, अणुओं की गति तेज हो जाती है, ठीक है। अगर हम वस्तु को स्पर्श करें तो पहले की अपेक्षा वस्तु अधिक गर्म मालूम होगा, ठीक है, यानी कि उसका तापमान क्या हो गया है, बढ़ गया है, तापमान बढ़ गया है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, तापमान को कम करना होगा। आगे है, यह यह किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है? सर्वप्रथम ये किसने ऐसा कहा था? पूछा जा रहा है कि सर्वप्रथम किसने ऐसा कहा था कि सूर्य जो है, सन जो है वो बीच में है और ये ग्रह जो है इसके चारों ओर मूव करते हैं। हमारी जो पृथ्वी है, ठीक है, हमारी जो पृथ्वी है ये इसके चारों ओर मूव करती है, घूमती है। ऐसा किसने सर्वप्रथम कहा था? तो देखिए ये कहना है कॉपरनिकस महोदय का, ठीक है, कॉपरनिकस महोदय का ये ऐसा मानना है, इन्होंने ही दिया था। सूर्य के संगठन में अगर हम लोग बात करें तो ये जो सन है, ठीक है, ये जो सूर्य है, तो इसमें हीलियम और हाइड्रोजन मुख्य गैस होते हैं और इन्हीं का फ्यूजन होता है। किसका किसका? हीलियम होता है, ठीक है, हीलियम होता है और कौन होता है? हाइड्रोजन होता है। ये दो गैस हो गैस होते हैं। 71% हाइड्रोजन होता है इसमें, ठीक है, 71% क्या होता है? हाइड्रोजन होता है, जबकि हीलियम कितना होता है? मात्र 26 प्रतिशत, twenty six point five percent, five percent जो है वो हीलियम होता है, बाकी ढाई परसेंट में और अन्य गैस होते हैं, ठीक है। सूर्य की ऊर्जा में मुख्य जो कारण है, सूर्य की ऊर्जा का स्रोत जो है वो नाभिकीय संलयन है, याद रखिएगा। क्या है? नाभिकीय संलयन, ठीक है, नाभिकीय संलयन, नाभिकीय संलयन। सूर्य अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है, ठीक है। कैसे घूमता है ये? तो पूर्व से पश्चिम घूमता है, पूर्व से पश्चिम घूमता है ये, ठीक है। सूर्य पूर्व से पश्चिम घूमता है, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। कहा जा रहा है महासागरों में ज्वार भाटा की उत्पत्ति के क्या कारण है? महासागरों में जो ज्वार भाटा की उत्पत्ति होती है, ज्वार भाटा की उत्पत्ति का क्या कारण है बाबू बताइए। जितना हो सके लाइक शेयर करते जाइएगा, ठीक है। महासागरों में ज्वार भाटा की उत्पत्ति के क्या कारण है, चलिए इस इमेज को देखते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि ज्वार भाटा कहते किसको है बाबू, है ना। ज्वार भाटा कहते किसको है? यह है हमारी पृथ्वी, और पृथ्वी पर हमें पता है कि मैक्सिमम भाग पर क्या है, जल है, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ये हमारा स्थल खंड है, सभी कॉन्टिनेंट है, जबकि जो ब्लू कलर वाला आपको दिख रहा है, ये सारा जो ब्लू कलर आपको दिख रहा है ये जल है, पानी है, है ना। ये तो बच्चों को बताया जाता है, आप लोग तो बूढ़े हो गए हैं, ठीक है। तो ये जल है, अब मैक्सिमम भाग पर जल है। अब ये भी हमें पता है कि पृथ्वी के चारों ओर, पृथ्वी के चारों ओर कौन, ये चंदा मामा जी घूम रहे है ना, चंदा मामा जी घूम रहे, साथ ही पृथ्वी भी घूम रही है, किसके चारों ओर, सूर्य के चारों ओर घूम रही है। अब इसमें भी गुरुत्वाकर्षण बल है और इसमें भी गुरुत्वाकर्षण बल है, ठीक है। चंद्रमा में भी गुरुत्वाकर्षण बल है और सूर्य में भी है। अब ये दोनों क्या करते हैं कि बोलते हैं इसको, पृथ्वी को, कि भाई इधर आ जाओ, मतलब कि खींचने का प्रयास करते हैं गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, ठीक है। तो चूंकि पृथ्वी जो है वो सूर्य से ज्यादा दूरी पर है, सूर्य से ज्यादा दूर, तो उतना ज्यादा प्रभाव इस पर नहीं पड़ता है। जबकि मामा जी तो नजदीक हैं, ठीक है, मामा जी नजदीक हैं, इसका प्रभाव पड़ता है, लेकिन मामा जी हैं छोटे, ठीक है, तो कितना बल लगाएंगे, लेकिन थोड़ा मोड़ा बल लगा ही देते हैं। और बल लगाते हैं तो ये पानी वाला भाग जो है वो थोड़ा सा ऐसे उठ जाता है, ठीक है, ये पानी वाला भाग जो है वो थोड़ा सा उठ जाता है, ठीक है, ऐसे उठ जाता है। और सागर में क्या होता है, लहरें उत्पन्न होती हैं, ठीक है, सागर में लहरें उत्पन्न होती हैं। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, ठीक है, सागर में लहरें उत्पन्न होती हैं। तो इसी को बोलते हैं बाबू, जो पानी ऐसे उठ जाता है ऐसे, इसी को बोलते हैं टाइड, ठीक है, टाइड इसी को बोलते हैं। अब ये किसके कारण होता है, अब इसमें आप देख सकते हैं, इस ऑप्शन में देख सकते हैं। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, सूर्य और चंद्रमा के संयुक्त प्रभाव से, ठीक है, सूर्य और चंद्रमा के संयुक्त प्रभाव से, ठीक है। अभी मैंने आप लोगों को बताया कि टाइड किसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं ज्वार भाटा, ठीक है, ज्वार भाटा। और यह भी मैंने बताया, ये जो पानी का उठा हुआ भाग रहता है इसी को बोलते हैं ज्वार, ठीक है, और पानी का नीचे जो गिर जाता है ऐसे, इसी, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं भाटा, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, भाटा बोलते हैं, ठीक है।
आगे चलते हैं। अगला है, गांव में एक बड़े पात्र में दही को बिलोकर मक्खन निकाला जाता है, इसमें भौतिकी के, के किस सिद्धांत का उपयोग किया जाता है? ध्यान से देखिएगा, आप अभी अगर गांव से संबंधित हैं तो इस चीज को आप देखे होंगे। देखिए ऐसे है ना, गांव में ऐसे ही निकाला जाता है ना, दही से मक्खन निकाला जाता है, ऐसे एक पात्र में रख लिया जाता है और जो है ऐसे रस्सी बांध करके और खींचते हैं, और इसके बाद एक निर्धारित समय के बाद जो है इसमें मक्खन जो है वो ऊपर आ जाता है, ठीक है, मक्खन इससे ऊपर आ जाता है। तो यही क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है बाबू, ठीक है, यहीं पर आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ये भौतिकी, सबसे पहले तो आपको बता दूं कि ये दही, दूध से दही, दूध से दही बनने की जो प्रक्रिया है ये कौन सी है बाबू? रासायनिक, ठीक है, ये रासायनिक क्रिया है। एक चीज और याद रखिएगा कि इसमें कौन सा बैक्टीरिया होता है, तो लैक्टोबैसिलस, ठीक है, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया के कारण ही दूध दही में परिवर्तित होता है, दूध दही में परिवर्तित होता है। अब यहां पर देखिए क्या होगा इसका आंसर, क्वेश्चन नंबर फाइव, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अपकेंद्रण, ठीक है, अपकेंद्रण। देखिए अपकेंद्रीय बल आपने पढ़ा होगा, किसको बोलते हैं? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इसको कहा जाता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहा जाता है अंग्रेजी में। यह जो है वो जड़त्व के न्यूटन के नियम को लागू करता है, और न्यूटन के जो नियम है उनको लागू करने के लिए कुछ ऐसे बलों की कल्पना करनी होती है जिन्हें परिवेश में किसी पिंड से संबंधित नहीं किया जा सकता, ठीक है, इसी को जड़त्वीय बल कहा जाता है। और अपकेंद्रीय बल की अगर हम लोग बात करें, अपकेंद्रीय बल एक ऐसा जड़त्वीय बल होता है तो घूमते समय, ठीक है, इसमें घूमते निकाय में त्वरण होता है, ठीक है, इसलिए बल का अनुभव होता है। आगे है, जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? अच्छा अच्छा ठीक है, बताइए जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखिए इसका सही आंसर है रैखिक संवेग संरक्षण, ठीक है, रैखिक संवेग संरक्षण। इस नियम के अनुसार एक या एक से अधिक वस्तु के जो निकाय सिस्टम होते हैं उस पर कोई बाहरी बल लग रहा हो तो उस निकाय का कुल संवेग नियत रहता है, ठीक है, नियत रहता है, मतलब कि संरक्षित रहता है। इसे ही संवेग संरक्षण का नियम कहते हैं।
यदि पृथ्वी का गुरुत्वीय बल अचानक लुप्त हो जाए तो निम्न में से सही कथन होगा। पृथ्वी पर हम रह रहे हैं, है ना, कोई चीज नीचे गिर जाता है, क्यों? क्योंकि इसमें गुरुत्वीय बल है, ठीक है, इसमें गुरुत्वीय बल है। अब कहा जा रहा है कि ये गुरुत्वीय बल अगर अचानक से खत्म हो जाए, लुप्त हो जाए तो क्या होगा, बताइए। क्वेश्चन नंबर सेवन, देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा वस्तु का भार शून्य हो जाएगा परंतु द्रव्यमान वही रहेगा, है ना। हमने कल भी आप लोगों को बताया था कि किसी भी वस्तु का द्रव्यमान किसी भी स्थिति में नहीं बदलता है। कहीं पर भी वस्तु का अगर जगह परिवर्तित किया जाता है, स्थान परिवर्तित किया जाता है, तो द्रव्यमान नहीं बदलता है, जबकि भार बदल जाता है। इसका एग्जाम्पल भी मैंने आप लोगों को दिया था कि अगर चंद्रमा से, है ना, मून से अगर कोई पत्थर आप अर्थ पर लेकर के आते हैं तो यहां पर अर्थ पर, पृथ्वी पर उसका भार क्या होगा, बढ़ जाएगा, क्योंकि यहां पर ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा है और चंद्रमा पर कम है। लेकिन द्रव्यमान जितना यहां है उतना यहां भी रहेगा, द्रव्यमान सेम रहता है, ठीक है। आगे है ग्रहों की गति के नियम किसने प्रतिपादित किए। ग्रहों का जो गति है, पहले तो लोगों को पता ही नहीं था कि ग्रह भी घूमते हैं, है ना। तो जब पता चला ग्रहों के गति के नियम किसने प्रतिपादित किए, ये बताइए। देखिए इनकी तस्वीर देख लीजिए और तस्वीर से अगर आप पहचान सकते हैं तो पहचान लीजिए, ठीक है। देखिए इसका सही जो आंसर होगा बाबू वो होगा केपलर महोदय, ठीक है। केपलर, ऑप्शन बी, ग्रहों के गति से संबंधित है, केपलर का नियम इन्होंने दिया था। प्रत्येक ग्रह सूर्य के चारों ओर मूव करते हैं, ठीक है। इन्होंने केपलर महोदय जी ने यह बताया था कि जो ग्रह हैं वो सूर्य के प्रत्येक जितने ग्रह हैं वो सभी के सभी सूर्य के चारों ओर मूव करते हैं, ठीक है। और इन्होंने कहा कि सूर्य जो है, सूर्य ग्रह की कक्षा के एक फोकस बिंदु पर स्थित रहता है। और इन्होंने कहा कि प्रत्येक ग्रह का क्षेत्रीय वेग भी नियत रहता है, ठीक है। क्षेत्रीय वेग भी, क्षेत्रीय वेग नियत रहता है, क्षेत्रीय वेग भी हर ग्रह का नियत रहता है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब यहां पे दो सूची दिया हुआ है। अब कहा जा रहा है कि सूची वन और सूची दो की तुलना करके नीचे दिए गए कूट के अनुसार सुमेलित कीजिए। अब यहां पे कूट दिया हुआ है, अब इसमें आप बताइए क्या होगा इसका आंसर, क्या होगा इसका आंसर।
पीडीएफ के लिए पीडीएफ के लिए Telegram Group को ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम में पीडीएफ अपलोड कर दिया जाता है, ठीक है, डेली। क्वेश्चन नंबर नाइन, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। कैसे बाबू? मैनोमीटर गैस का दाब है ना, और फैदोमीटर समुद्र की गहराई, क्रायोमीटर निम्न ताप, जेडी मीटर गैस का घनत्व, ठीक है, गैस का घनत्व। पायरोमीटर की अगर हम लोग बात करें तो पायरोमीटर जो है ये उच्च ताप को मापने के लिए, कल भी मैंने आप लोगों को बताया था, मापने वाला ये यंत्र है। टेकोमीटर वायुयान और मोटर की गति को मापने वाला है ना। टेकोमीटर जो होता है, टेकोमीटर ये वायुयान की गति मापता है, ठीक है, वायुयान की गति को मापता है, है ना। मोटर नाव, मोटर नाव की गति को ये मापता है, ठीक है। निम्न में से किस विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंग दैर्ध्य अधिकतम होगी? कहा जा रहा है कि इनमें से कौन सा विद्युत चुंबकीय, कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग होगा, तरंग है जिसका वेवलेंथ ज्यादा है, बताइए। शेयर करते जाइए बाबू लोग, थोड़ा सा शेयर करते जाइएगा ताकि मैक्सिमम लोग क्लास को ज्वाइन कर सके। क्वेश्चन नंबर टेन, इसका सही आंसर होगा बाबू औरक्त, ठीक है। औरक्त विकिरण की खोज हर्शल महोदय के द्वारा की गई थी, है ना। किसके द्वारा? तो हर्शल महोदय, हर्शल महोदय के द्वारा किया गया था। ध्वनि स्वर की पिच निर्भर करती है, ध्वनि स्वर की पिच निर्भर करती है। पिच के कारण ही महिलाओं का आवाज पतला होता है, पुरुषों का मोटा होता है, है ना, मोटा होता है। तो कहा जा रहा है कि ध्वनि का जो स्वर होगा, स्वर की पिच किस पर निर्भर करती है, बताइए। क्वेश्चन नंबर इलेवन, देखिए इलेवन का सही आंसर होगा आवृत्ति पर, ऑप्शन बी आवृत्ति पर, ठीक है, आवृत्ति पर। तारत्व इसको बोलते हैं, ठीक है, पिच को अगर कहीं तारत्व मिल जाए तो घबराइएगा नहीं, पिच को ही तारत्व कहा जाता है, ठीक है। और आवाज मोटा पतला इसी के कारण होता है। ध्वनि की आवृत्ति बढ़ती है, जैसे जैसे अगर ध्वनि की आवृत्ति बढ़ती है वैसे वैसे ध्वनि का तारत्व भी बढ़ता जाता है, ठीक है। यानी कि आवृत्ति बढ़ेगी तो तारत्व में भी ये भी बढ़ेगा, ठीक है, तारत्व भी बढ़ेगा।
ठीक है, बच्चों और महिलाओं में आवाज पतला जो है वो तारत्व अधिकता के कारण होता है, याद रखिएगा। तारत्व जिसमें अधिक होगा, ठीक है, अधिक होगा क्या होगा, आवाज पतला होगा, आवाज पतला होगा, ठीक है, आवाज पतला होगा। तारत्व अधिक होने से आवाज पतला होता है, कंफ्यूज नहीं कीजिएगा कभी। आगे है घरेलू विद्युत तार स्थापन मूलतः, कल भी करवाया था, कल भी करवाया था, इसलिए ऑप्शन बी समानांतर श्रेणी में होते हैं, है ना। निम्न में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है? इनमें से ध्यान दीजिएगा, पहले कहा जा रहा है, अच्छा अच्छा साइड हो जाया करें, ठीक है, साइड हो जाएंगे, इंग्लिश वाला ऑप्शन नहीं नजर आता है, ठीक है ठीक है। कहा जा रहा है कि निम्न में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है? ठीक है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है, बताइए। देखिए बाबू, इसका सही जो आंसर होगा वो होगा मोटर, ठीक है, मोटर। यहां पर इमेज में आप देख सकते हैं, यह है इलेक्ट्रिक मोटर। इलेक्ट्रिक मोटर में क्या करता है, क्या होता है इलेक्ट्रिक मोटर में, और इलेक्ट्रिक मोटर का क्या इस्तेमाल है। जैसे अगर बात करें तो बिल्कुल सिंपल सा, आपके घर में भी मोटर होगा, चाहे पानी के लिए, है ना, चाहे पानी वाला मोटर होगा, ठीक है, चाहे पानी वाला मोटर होगा, या चाहे आपका पंखा होगा, ठीक है, जो भी चीजें मूव करने वाली हैं इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा, उसमें मोटर होते हैं। तो ये करता क्या है बाबू कि इसमें हम देते हैं, देखिए यहां पे वायर लगाया हुआ है, इधर से हम क्या देते हैं, बिजली इसको देते हैं, ठीक है, इसको हम विद्युत देते हैं, बिजली देते हैं, इलेक्ट्रिक देते हैं। तो यहां पर ये जो डिवाइस है ये यहां पर मूव करने लगता है, ठीक है, ये मूव करने लगता है, ठीक है, ये क्या करता है, घूमने लगता है, मूव करने लगता है, ठीक है। यानी कि विद्युत ऊर्जा को ये यांत्रिक ऊर्जा में, ये यंत्र है, ठीक है, ये क्या है, एक यंत्र है, ठीक है, तो यंत्र जो है घूमने लगा, यानी कि इसमें ऊर्जा आ गई, एनर्जी आ गई, तो विद्युत ऊर्जा को ये क्या कर रहा है, यांत्रिक ऊर्जा में। जबकि यहां पर आप देख सकते हैं यह है डायनेमो, ठीक है, यहां पर ऑप्शन में एक डायनेमो भी था, ठीक है। डायनेमो क्या करता है बाबू, डायनेमो क्या करता है, आप यहां पर देख सकते हैं कि ये यंत्र है, ठीक है, ये यंत्र है और ये मूव करता है, और यहां पर जो है ये आप देख सकते हैं मैग्नेट लगाया हुआ है, जिससे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है, जिससे यहां से फिर वायर निकाला जाता है और यहां पे आप देख सकते हैं कि बल्ब जो है वो जल रहा है। यानी कि ये क्या कर रहा है, ये जो है यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो रहा है, ठीक है, यांत्रिक ऊर्जा से डायनेमो क्या कर रहा है, यांत्रिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, ठीक है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में ये परिवर्तित कर रहा है। ये क्या है? डायनेमो है, ठीक है, ये डायनेमो है, समझ गए, ये डायनेमो है। हम्म देखिए जिनको जाना है, अगर नेक्स्ट ज़्यादा जल्दीबाजी में है तो जा सकते हैं, ठीक है। साइंस का पढ़ाई फुल एक्सप्लेन के साथ होगा, क्योंकि साइंस जो है वो सबसे ज़्यादा फंसा रहा है, ठीक है, सबसे ज़्यादा। और मैंने बोला है कि बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल का क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है, तो बिल्कुल बेसिक बेसिक चीज़ें भी बताते चलूँगा ताकि बच्चे कंफ्यूज ना हो, और जिनको अगर लगता है कि हम ज़्यादा तेज हैं तो वो जा सकते हैं, ठीक है। हम्म अब आगे चलते हैं। सजातीय ध्रुव एक दूसरे को करते हैं, सजातीय है ना, सजातीय ध्रुव एक दूसरे को क्या करते हैं? प्रतिकर्षित, आकर्षित, अप्रभावित या उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। सजातीय कहने का मतलब कि दोनों एक ही जैसा होगा, ठीक है, दोनों एक ही जैसा होगा। जैसे हमें पता है, अभी मैं इमेज में आप लोगों को दिखा रहा हूं, ये देखिए, ये है मैग्नेट, ये इसका नॉर्थ है, नॉर्थ पोल, और ये साउथ पोल है, ठीक है। ये भी एक मैग्नेट है, ये इसका नॉर्थ है और इधर इसका साउथ पोल है। ये नॉर्थ और नॉर्थ को एक साथ, दोनों जो है वो सजाती है, ठीक है। अगर एक साथ लेकर के आते हैं, हम लोगों का जब बचपना था, ठीक है, और हम लोगों का जब बचपना था तो चुंबक को तोड़ करके और ऐसे सटाते थे, है ना, तोड़ करके और फिर उसको सटाते थे, लेकिन सटता नहीं था क्योंकि वो सजातीय होता था, ठीक है, सजातीय था। तो क्या कर देता है बाबू, दोनों को अगर साथ लिया लाया जाए, इसको साथ में लिया जाए, तो आप देख सकते हैं कि इसको उधर धकेल रहा है, है ना, इधर जो है इसको ऐसे धकेल रहा है, उधर जो है कर रहा है, यानी कि ये इसके साथ नहीं रहना चाहता है, है ना, नहीं रहना चाहता है। तो कहने का मतलब यह हुआ कि सजातीय ध्रुव एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं, आकर्षित नहीं करते हैं, दूर भागते हैं, ठीक है, प्रतिकर्षित करते हैं। हम्म ठीक है, प्रतिकर्षित करते हैं। आगे है, द्रवित ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन के मिश्रण को क्या बोलते हैं? द्रवित ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन, अच्छा, आप रेडियो तोड़ दिए थे मनोहर, अच्छी बात है। द्रवित ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन के मिश्रण को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर पंद्रह। देखिए बाबू, इसमें इसका सही जो आंसर होगा होगा ऑप्शन बी, एलपीजी बोलेंगे, ठीक है। द्रवित ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन के मिश्रण को ही एलपीजी हम लोग कहते हैं। और लिक्विड पेट्रोलियम गैस एलपीजी, यह प्राकृतिक गैस की अगर बात करें तो यह पेट्रोलियम कुआँ से निकाला जाता है, प्राकृतिक गैस होता है ये, ठीक है। इसमें 95% हाइड्रोकार्बन होता है, ठीक है, 95% इसमें क्या होता है, हाइड्रोकार्बन होता है, हाइड्रोकार्बन होता है, ठीक है। घरों में जो प्रयोग होता है उसी को बोलते हैं एलपीजी। इसमें प्रोपेन और ब्यूटेन मुख्य रूप से होते हैं। पृथ्वी के केंद्र पर वस्तु का, बताइए, पृथ्वी के केंद्र पर वस्तु का द्रव्यमान और भार दोनों शून्य होगा। द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है, भार शून्य होता है। द्रव्यमान शून्य होता है, भार अपरिवर्तित रहता है। द्रव्यमान और भार दोनों अपरिवर्तित रहते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है पर भार शून्य होता है। अभी सेम इससे संबंधित क्वेश्चन किया है, किसी भी वस्तु को कहीं भी लेकर के जाएँ क्या होगा, द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं, ठीक है, द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं, लेकिन भार क्या हो जाएगा, भार बदल जाता है, ठीक है। अलग अलग जगहों पर भार अलग अलग वस्तु का अलग अलग होता है, ठीक है। पृथ्वी के केंद्र पर या पृथ्वी से बहुत दूर वस्तु का भार बिल्कुल जीरो हो जाता है। याद रखिएगा कि केंद्र पर, ठीक है, पृथ्वी के केंद्र पर भार क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, या इससे दूर भी जाने पर जीरो हो जाता है, ठीक है, जीरो हो जाता है। गन मेटल किसकी मिश्र धातु है? गन मेटल किसकी मिश्र धातु है, बताइए। अच्छा, आज आया था किस एग्जाम में मनोहर? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, देखिए इसका सही आंसर होगा तांबा, टीन और जिंक का। ये क्वेश्चन आया था। हम्म, गन मेटल किसकी मिश्र धातु है? तांबा, टीन और जिंक की, ठीक है। इसमें कॉपर की मात्रा 87% होती है, सबसे ज्यादा जो है वो कॉपर ही होता है, 87% कॉपर होता है, ठीक है। जबकि टीन की अगर हम लोग बात करें तो 10% होता है, ठीक है, 10% इसमें टीन होता है, ठीक है, और जिंक 3% होता है ओनली।
उन शराब त्रासदियों में जिनके परिणाम स्वरूप अंधता आदि होती है, हानिकारक पदार्थ है। देखिए शराबी लोग, आप लोग अगर दारू पीते हैं तो थोड़ा संभल करके, ठीक है। कहा जा रहा है कि वैसे लोग, पियक्कड़ लोग, ठीक है, दारू पीने वाला, उनमें उनकी आंखें चली जाती है। क्यों? मतलब कि उनको दिखाई नहीं देता है। किसके कारण? Ethyl alcohol, amyl alcohol, benzyl alcohol या मेथिल अल्कोहल। अगर आप लोग पीते हो तो इससे संभल जाइएगा, ठीक है। देखिए इसका सही जो आंसर होगा होगा मेथिल अल्कोहल, ठीक है, ऑप्शन डी मेथिल अल्कोहल या मिथाइल अल्कोहल। मिथाइल अल्कोहल एक विषैला द्रव्य होता है, ये काफी विषैला होता है, ठीक है, ये काफी विषैला द्रव्य होता है और इसका गंध शराब की तरह होता है। इसके यूज से आदमी अंधा हो जाता है। ज्यादा पी लीजिएगा तो अंधा नहीं, सीधा सब खत्म, ऊपर चले जाइएगा, है ना। ज्यादा पी लेने से आंख ही नहीं जाएगा, आप ही चले जाइएगा पूरा का पूरा, ठीक है। तो आपने अगर कभी सुना है कि शराब पीने से इसकी मृत्यु हो गई, तो उसका कारण यही है, मिथाइल अल्कोहल, ठीक है, इसी के कारण लोग चल देते हैं, ठीक है। आगे, भारी जल एक प्रकार का है, भारी जल एक प्रकार का है, बताइए, भारी जल एक प्रकार का है, हम्म, भारी जल एक प्रकार का है, शीतलक, मंदक, अयस्क या ईंधन। देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा यह एक मंदक है, इसको डी टू ओ कहा जाता है, ठीक है, इसको डी टू ओ ड्यूटेरियम के ऑक्साइड, ठीक है, इसको कहा जाता है और यह एक मंदक है, ठीक है। भारी जल की खोज कब की गई थी बाबू? 1932 में इसकी खोज की गई थी, 1932 ईस्वी में इसकी खोज की गई थी यूरे वासबर्न के द्वारा, यूरे आसबर्न इनके द्वारा इसकी खोज 1932 ईस्वी में की गई थी, ठीक है। आसबर्न या वासबर्न भी कहीं कहीं पे इनका नाम मिलता है, ठीक है। भारी जल का अनुभार 20 होता है, इसका अनुभार कितना होता है बाबू? तो इसका अनुभार 20 होता है, ठीक है। हाँ देखिए, भारी जल इसलिए इसको कहा जाता है ना, भारी जल क्यों कहते हैं इसको? भारी जल इसको इसलिए कहा जाता है कि जो साधारण जल होता है, हम लोग जो पीते हैं, ठीक है, जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, उससे घनत्व तो इसका ज्यादा होता है। इसका क्या होता है? डेंसिटी ज्यादा होता है, इसका डेंसिटी जो है वो ज्यादा होता है, ठीक है, डेंसिटी ज्यादा होता है।
न्यूट्रॉन की खोज की थी? न्यूट्रॉन की खोज की थी, बताइए। न्यूट्रॉन, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए चैडविक ने, ठीक है, जेम्स चैडविक ने इसकी खोज की थी। कब? 1932 ईस्वी में, 1932 में इसकी खोज की गई थी। और इलेक्ट्रॉन थॉम्सन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो थॉम्सन ने, थॉम्सन। प्रोटॉन रदरफोर्ड, प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड के द्वारा की गई थी। परमाणु डाल्टन के द्वारा, ठीक है। पॉजिट्रॉन एंडरसन। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकृति में अनुचुंबकीय है? कहा जा रहा है कि इनमें से कौन सा एक प्रकृति में अनुचुंबकीय है? लौह, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन। क्वेश्चन नंबर 21, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है, ऑक्सीजन, ठीक है। अनुचुंबकीय, कुछ पदार्थ ऐसे हैं जिन्हें चुंबकीय क्षेत्र में लटका देने पर वो विक्षेप की दिशा समानांतर होती है, ठीक है, उसको अनुचुंबकीय कहा जाता है, ठीक है। निम्न में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? बिल्कुल आसान बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। कहा यह जा रहा है कि निम्न में से कौन सी धातु है जो बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? क्वेश्चन नंबर 22, देखिए इसका सही आंसर होगा चांदी, इसके बाद है तांबा, ठीक है, और इसके बाद जो है वो जस्ता होगा, लोहा होगा, एल्यूमिनियम होगा, ठीक है, इसके बाद एल्यूमिनियम होगा। आगे है रक्त का पीएच मान कितना होता है? रक्त का पीएच मान कितना होता है? देखिए किसी भी विलयन, किसी भी विलयन की अम्लीयता और क्षारीयता जानने के लिए उसको हम पीएच वैल्यू पे आ, मतलब कि दिखाते हैं, पीएच मापदंड का प्रयोग करते हैं। तो खून का होता है 7.4 ब्लड का, ठीक है, ये जो है 0 से 14 के बीच में होता है, ठीक है, पीएच स्केल 0 से 14 के बीच में होता है। बीच में अगर कोई विलयन 7 पर है तो ये उदासीन होता है, ठीक है, उदासीन म, न, मतलब कहने का ये कि ना तो ये आ, ना तो ये अम्लीय है ना तो क्षारीय है। जैसे अगर हम लोग बात करें तो जल, ठीक है, पानी, ये उदासीन होता है, जबकि 7 से अगर इधर की ओर जाते हैं तो क्षारीय होगा, ठीक है, इधर क्षारीय होगा, इधर अगर जाते हैं तो अम्लीय होगा, ठीक है, इधर अगर जाते हैं तो अम्लीय होगा। तो यहाँ पे सात दशमलव चार है, यानी कि ये क्या है, क्षारीय। हमारा ब्लड जो होता है वो क्षारीय होता है, ठीक है। दूध निम्न का उदाहरण है, बताइए दूध किसका उदाहरण है? दूध निम्न में से किसका उदाहरण है? निलंबन, जेल, पायस या झाग का? देखिए इसका सही आंसर होगा दूध जो है पायस का उदाहरण है, ठीक है। बात आती है कि ये निलंबन किसको कहते हैं, है ना, निलंबन किसको कहते हैं? कहने का मतलब यह कि छोटे आकार के कणों के पदार्थ जो विलायक में अघुलनशील परंतु आंखों से दृश्य होते हैं, इसी को कहा जाता है निलंबन, ठीक है, उसी को निलंबन कहा जाता है, ठीक है। जैसे अगर एक विलयन है और इसमें चीनी डाल दिया, ठीक है, या कुछ भी डाल दिया इसमें घोलने के लिए, लेकिन छोटा छोटा कण इसका दिखाई देता है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं बाबू, निलंबन कहते हैं, ठीक है। नदी का गंदा जल, नदी का जल, नदी का गंदा जल, ये जो है निलंबन का उदाहरण है। नदी का गंदा जल जो होता है वो निलंबन का, क्योंकि साफ साफ उसमें दिखता है कि गंदगी है, है ना, गंदगी है, छोटे छोटे कण इसमें होते हैं, ठीक है। या फिर अगर हम लोग बात करें तो वायु में धुआं, ठीक है, वायु में धुआं निलंबन का ही उदाहरण है, ठीक है। अब कोलाइड क्या होता है? एक कभी-कभी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि भाई ये कोलाइड क्या है, है ना, ये कोलाइड क्या है। इसमें परिक्षेपित कणों का आकार ten to the power minus five, ठीक है, ten to the power minus five से ten to the power minus seven तक होता है, कण का आकार होता है, ठीक है। इसके कण मतलब कि अगर आप इसको छानते भी हैं किसी चीज से, छन्नी से, तो इसके कण आर पार चले जाएंगे। जैसे अगर बात करें तो दूध, ठीक है, दूध को अगर छानते हैं तो क्या इसका जो कण, दूध में जो कण होते हैं, क्या आर पार नहीं जाते हैं? चले जाते हैं। अगर चल, नहीं जाता तो सब छान छान करके और दूध बेच देता है ना, सब क्रीम जो है ऐसे ही छान करके और निकाल लेता, ठीक है, दूध बेचने वाला, है ना। तो दूध जो है पायस का, सॉरी कोलाइड का उदाहरण है, ठीक है। या गोंद हो गया, या रक्त भी, ठीक है, रक्त भी इसका उदाहरण है, खून ब्लड हो गया, ठीक है, स्याही हो गया। कौन सा तत्व उर्वरकों में उपस्थित नहीं होता है, बताइए।
हम्म हम्म ठीक है। कौन सा तत्व उर्वरकों में उपस्थित नहीं होता है? क्वेश्चन नंबर 25। देखिए इसका सही आंसर होगा क्लोरीन, ठीक है, क्लोरीन। क्लोरीन हरे, हरे पीले रंग की तीखी और दम घोटने वाली एक गैस होती है, ठीक है, यह गैस होती है, ठीक है। क्लोरीन का इस्तेमाल कहाँ पर किया जाता है बाबू? तो क्लोरीन का इस्तेमाल मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो ऑक्सीकरण गुण पर ही आधारित होता है और इसका इस्तेमाल क्लोरीन का जल को शुद्ध करने में, शुद्ध नहीं कहें तो स्वच्छ करने में, जल को स्वच्छ करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और कभी-कभी क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि हम स्विमिंग पूल में नहा रहे हैं, ठीक है, और हमारी त्वचा जल जाए, किसके कारण होता है? तो पानी को स्वच्छ करने के लिए उसमें क्लोरीन मिलाया जाता है और इसकी मात्रा ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है, मात्रा ज़्यादा बढ़ जाती है तो आ, हमारा जो स्किन है वो जल जाता है। ब्लीचिंग पाउडर निर्माण में इसका इस्तेमाल होता है। नाभिक का आकार होता है, नाभिक का आकार होता है, बताइए, नाभिक का आकार होता है। क्वेश्चन नंबर 26, देखिए इसका सही आंसर होगा ten to the power minus fifteen metre, ठीक है। आगे चलते हैं। अम्लीय विलयन में डुबाए जाने पर नीले लिटमस पेपर का रंग हो जाता है। कहा जा रहा है कि एक विलयन है, ठीक है, और इसकी प्रकृति कैसी है? अम्लीय है, ठीक है, अम्लीय है, और इसमें लिटमस पेपर हम अगर डालेंगे तो कैसा हो जाएगा? लाल, काला, श्वेत या पीला। यहाँ पर इस इमेज में आप देख सकते हैं। अगर इमेज आप लोगों को नजर आ रहा है तो देखिए आराम से। यहाँ पे ये जो है एसिड है, ठीक है, ये एसिड है, अम्लीय विलयन है, और ये जो है वो क्षारीय है, बेस है, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, ये बेस है। अब इसमें देखिएगा कि ये एसिड है, ऊपर से ये नीला लिटमस है, ठीक है, अगर आप लोगों को दिख रहा है साफ साफ, ये नीला लिटमस अगर हम इसमें डालेंगे तो ये देखिए यहाँ पर कलर इसका चेंज हो जा रहा है, है ना, इसका कलर चेंज हो जा रहा है, और ये कलर कैसा हो जा रहा है तो ये रेड हो जा रहा है। जबकि ये लाल लिटमस है, ठीक है, ये लाल है, और इसको हम किसमें, क्षारीय विलयन में डाल रहे हैं। ये क्षारीय विलयन है, इसमें डालने पर ये देखिए कैसा हो जा रहा है, नीला हो जा रहा है, ठीक है, नीला हो जा रहा है, ओके, नीला हो जा रहा है। तो देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, लाल हो जाएगा, ठीक है, लाल हो जाएगा। अम्ल धातु से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा कि अम्ल जो है वो धातु के साथ जब क्रिया करेगा तो ये क्या मुक्त करता है बाबू, हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन ये मुक्त करता है, ठीक है।
भस्म और क्षार मिलकर के लवण और जल बनाते हैं। भस्म और क्षार मिलकर के लवण और जल बनाते हैं, ठीक है, लवण और जल बनाते हैं। क्षार जो है स्वाद में थोड़े तीखे होते हैं और कड़वे होते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। वेग को यदि दोगुना कर दिया जाए तो संवेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? कहा जा रहा है कि अगर हम वेग को दोगुना कर दें तो संवेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? दोगुना हो जाएगा, आधा हो जाएगा, अपरिवर्तित रहेगा या चौगुना हो जाएगा? देखिए इसका सही आंसर होगा दोगुना हो जाएगा, ठीक है, दोगुना हो जाएगा। अल्जाइमर रोग में मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? कहा जा रहा है कि किसी को अगर अल्जाइमर हो जाती है तो कौन सा अंग प्रभावित होता है? हम्म, बहुत बढ़िया, कान, मस्तिष्क, आंख या पेट, देख सकते हैं आप, ठीक है। देखिए इससे जो प्रभावित होता है बाबू, वो प्रभावित होता है मस्तिष्क, ठीक है। मस्तिष्क इससे, अल्जाइमर से मस्तिष्क प्रभावित होता है। यह सामान्य रूप से अगर देखा जाए तो जो वृद्ध लोग होते हैं, जो बूढ़े लोग होते हैं, उनमें होता है, ठीक है। जो बूढ़े व्यक्ति होते हैं उन्हीं में ये बीमारी होती है, अल्जाइमर नामक बीमारी होती है, ठीक है। 60 साल से ऊपर के जो लोग हो जाते हैं, जो वृद्ध होते हैं, उनमें ये बीमारी होती है। इसमें धीरे-धीरे मानसिक क्रियाओं में कमी आने लगती है, ठीक है, और अंत में रोगी की मृत्यु भी हो जाती है। मानसिक क्रियाएं या फिर मतलब कि कुछ याद नहीं रहना, इस टाइप का होता है, ठीक है। ऐसा नहीं कहते हैं कि आप जो है वो बूढ़े हो गए हैं, सठिया गए हैं, है ना, सठिया गए हैं बाबा, तो यही होता है, आपका दिमाग नहीं काम कर रहा है। तो यही होता है अल्जाइमर में कि 60 वर्ष से ऊपर वाले जो होते हैं उनमें होता है, और धीरे-धीरे मानसिक क्रियाएं कम हो जाती हैं और अंत में फिर इनकी मृत्यु हो जाती है। सबसे पहले अमेरिका के डॉक्टर हार्वे पोलार्ड, ठीक है, डॉक्टर, एक मिनट, इनका नाम था डॉक्टर हार्वे पोलार्ड, ठीक है, डॉक्टर हार्वे पोलार्ड, ये अमेरिका के एक डॉक्टर थे, वैज्ञानिक थे एक तरह से कहें तो। इस रोग का कारण प्रोटीन को माना था कि ये जो बीमारी है वो प्रोटीन के कारण होती है, ठीक है। इस बीमारी का कारण इन्होंने प्रोटीन माना था। इस प्रोटीन के कारण मस्तिष्क कोशिकाओं में छिद्र हो जाता है, ठीक है। मस्तिष्क की जो कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, इसमें क्या हो जाता है, होल हो जाता है, छिद्र हो जाता है, ठीक है।
जिसके फलस्वरूप कैल्शियम अधिक मात्रा में रिसने लगता है। इसमें क्या होता है, कैल्शियम, कैल्शियम जो है वो अधिक मात्रा में रिसाव होने लगता है, इसका ज्यादा रिसाव होने लगता है। और ये जो तंत्रिका तंत्र है, ये इमेज में अगर आप लोगों को तंत्रिका तंत्र दिख रहा होगा तो ये जो तंत्रिका तंत्र आप देख रहे हैं, इस तंत्रिका कोशिकाओं को नष्ट कर देता है ये कैल्शियम, ठीक है। ये कैल्शियम इतना ज्यादा स्रावित होता है कि इस तंत्रिका तंत्र को ही नष्ट कर देता है, ठीक है। और यही कारण है। हम्म तो इसका सही जो आंसर होगा बाबू वो होगा मस्तिष्क। देखिए अगर फिगर से आप लोग बार बार जो नेक्स्ट नेक्स्ट कर रहे हैं, मैंने शुरू में ही बोल दिया कि आप चले जाइए, ठीक है। अगर मैं इस तरह से फिगर से आप लोगों को पढ़ा रहा हूं तो स्टूडेंट को ज़्यादा क्लियरिटी मिलेगी और उनको ज़्यादा याद रहेगा, इसलिए ये लाया जा रहा है, ठीक है, आप ही लोगों के लिए। ओके, आगे है क्वेश्चन नंबर एक मिनट। अगला प्रश्न है, शरीर में ऊतकों का निर्माण होता है। शरीर में ऊतक का निर्माण होता है वसा से, कार्बोहाइड्रेट से, प्रोटीन से या विटामिन से। क्वेश्चन नंबर तीस, देखिए इसका सही आंसर होगा प्रोटीन से, ठीक है। ऊतकों का अध्ययन क्या कहलाता है बाबू? इसको हिस्टोलॉजी कहलाता है, हिस्टोलॉजी कहते हैं, हिस्टोलॉजी, ठीक है। ऊतकों का अध्ययन हिस्टोलॉजी कहलाता है। ऊतक शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम विचन महोदय ने किया था, ठीक है। विचन महोदय के द्वारा ऊतक शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया जाता था, किया गया था। कई सारी कोशिकाएं, हमें पता है कि कोशिकाओं से मिलकर के और हमारा शरीर बनाए, तो कई सारी कोशिकाएं मिलकर के और ऊतक का निर्माण करती हैं और कई सारे ऊतक मिलकर के और फिर ह्यूमन बॉडी का निर्माण करते हैं, ठीक है। लार किसके पाचन में सहायक है? लार किसके पाचन में सहायक है बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए स्टार्च, ठीक है। मनुष्य में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है बाबू, है ना। लार में 99% जो है, लार में अगर बात करें तो इसमें 99% जल होता है। लार में 99% जल होता है, 1% इसमें एंजाइम होता है, ठीक है। 1% इसमें एंजाइम होता है, ठीक है, वन परसेंट इसमें एंजाइम होता है। अब आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा एंजाइम होता है बाबू, तो इसमें टायलिन होता है, ठीक, ठीक है। लार में क्या क्या होता है, तो इसमें टायलिन होता है, या इसको एमाइलेज हम कह सकते हैं, एमाइलेज, ठीक है, या इसको हम क्या कह सकते हैं, एमाइलेज हम कह सकते हैं। और लाइसोजाइम, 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 लार में यही होते हैं लाइसोजाइम और टायलिन, ये दो प्रकार के एंजाइम होते हैं। और ये किसमें सहायक होते हैं बाबू, ये सहायक होते हैं पाचन में, ठीक है, पाचन में ये सहायक होते हैं, पाचन में ये सहायक होते हैं, ठीक है। मानव भ्रूण का हृदय कब स्पंदन करने लगता है? मानव भ्रूण, भ्रूण कहने का मतलब ये कि जब बच्चा पेट में होता है, ठीक है, तो कहा जा रहा है कि कब से ये इसका हृदय जो है वो धड़कने लगता है, ठीक है, कब से इसका हृदय धड़कने लगता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, देखिए इसका सही आंसर होगा अपने परिवर्धन के चतुर्थ सप्ताह में, ठीक है, अपने परिवर्धन के चतुर्थ सप्ताह में, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए देख लीजिए अच्छे से, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए क्लोरोफिल आवश्यक है, जल एवं सूर्य का प्रकाश आवश्यक है, ऑक्सीजन आवश्यक है। बताइए क्या होगा इसका आंसर। देखिए बाबू, इसका सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। कल भी मैंने आप लोगों को यह क्वेश्चन कराया था कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए सिर्फ क्लोरोफिल जरूरी है, जल और सूर्य के प्रकाश की जरूरत होती है, ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती है, ठीक है, ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती है। इनको अगर गैस की जरूरत होती है तो है कार्बन डाइऑक्साइड, खाना बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत होती है। ऑक्सीजन तो ये प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, ये हमें देते हैं, ऑक्सीजन की जरूरत इनको नहीं होती है, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि फोटोसिंथेसिस के लिए सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड और जल, ये सब की जरूरत होती है। ये हमें ऑक्सीजन और शुगर्स देते हैं। हमारी जीभ का वह भाग जो मीठा स्वाद बताता है, मीठा स्वाद बताता है, बताइए हमारा जो जीभ है, है ना, कहा जाता ना कितना बड़ा जीभ है तुम्हारा, है ना, कितना बड़ा जीभ है, तो बताइए कि आपका कितना बड़ा जीभ है मीठा स्वाद के लिए, मीठा स्वाद के लिए, मुर्गे के लिए नहीं, देखिए पार्श्व भाग, अग्रभाग, पश्च भाग या मध्य भाग। यहां पे कहा जा रहा है मीठा के लिए, मीठे स्वाद के लिए। तो देखिए बाबू, अग्रभाग मीठा के लिए, ठीक है, आगे वाला जीभ का भाग। अब मैं आप लोगों को थोड़ा सा दिखाता हूं, ठीक है, आ, एक इमेज में आपको दिखाता हूं। इस इमेज में देखिए, ये मानव का जीभ है, ठीक है, यही है आपका जीभ, ठीक है, जो इतना बड़ा है, ऐसे निकाल करके आप लोग देखिए, ठीक है। इसमें सभी पार्ट्स, ये जो व्हाइट कलर से ऐसे ऐसे किया हुआ है ना, ये व्हाइट कलर है, ये जीभ के अलग अलग पार्ट्स हैं, ठीक है। और ये अलग अलग जो पार्ट्स हैं वो स्वाद का, अलग अलग स्वाद का ये अनुभव करते हैं, ठीक है, अलग अलग स्वाद का ये अनुभव करते हैं। यहां पर नमकीन पदार्थ है ना, नमकीन पदार्थ अगर आप खाते हैं तो ये वाला भाग, ठीक है, नमकीन पदार्थ जो है ये वाला और ये वाला भाग जो है वो नमकीन पदार्थ के लिए है, ठीक है, ये नमकीन पदार्थ के लिए है। अगर आप मीठा खाते हैं तो अभी अग्रभाग हमने देखा, आगे वाला मतलब कि ये वाला, ठीक है, जो सबसे पहले आपका निकलता है, ठीक है, सबसे पहले जो आपका निकलता है ये वाला, ठीक है, ये वाला। हाँ, बहुत लोग इमोजी के माध्यम से जीभ निकाल निकाल करके और भेज रहे हैं, है ना, चलिए अच्छा है। तो ये वाला जो है वो मीठा है, ठीक है, मीठा वाला ये है, ठीक है। और सावर, सावर का जो है ये वाला है, सावर का ये वाला है, ठीक है। और बीटर बिल्कुल तित्ता है ना, बिल्कुल गुपचुप खाने जा रहे हैं, गोलगप्पे है ना, पानीपुरी, अलग अलग नाम है उसका, खा रहे हैं खा रहे हैं, तीखा लग रहा है फिर भी खा रहे हैं, ये वाला भाग, ठीक है, ये वाला भाग, पीछे वाला जो भाग है वो बीटर के लिए, ठीक है, बीटर के लिए। तो अब हाँ देखिए, ये भले ही आप लोगों को वीडियो में नहीं नजर आ रहा होगा, लेकिन पीडीएफ में नजर आएगा, ठीक है। ये वाला जो है वो बीटर के लिए है, बीटर, बीटर लिखा हुआ है सब। ये है नमकीन के लिए, ये नमकीन के लिए है, ठीक है, ये वाला और ये वाला भाग भी नमकीन के लिए है, ठीक है, नमकीन के लिए। और ये तो लिखा हुआ है ही मीठा के लिए है, ठीक है, ये सावर के लिए है, ठीक है। चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। अगला प्रश्न है, पांचवें वर्ग के निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा सर्वाधिक क्षारीय ऑक्साइड बनाता है? कौन सा सर्वाधिक क्षारीय ऑक्साइड बनाता है? हम्म क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, देखिए इसका सही आंसर होगा बिस्मथ, है ना, ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक है? इनमें से कौन सा यौगिक है? क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, इनमें से कौन सा यौगिक है?
हम्म इसका सही आंसर होगा संगमरमर, ठीक है, संगमरमर। पीतल की अगर बात करें तो ये मिश्र धातु है, ठीक है, ये मिश्र धातु है। यौगिक किसको कहा जाता है? जो दो तत्वों से मिलकर बने होते हैं उसको कंपाउंड यौगिक कहा जाता है, और दो से अधिक तत्वों से मिलकर जो बने होते हैं उसको मिक्सचर कहा जाता है, ठीक है, मिक्सचर कहा जाता है, मिश्र धातु या जो भी कहे उसको कहा जाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसको न्यूक्लियर रिएक्टर में मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है? अभी जस्ट शायद हम लोग कर रहे थे, है ना। देखिए इसका सही आंसर होगा भारी जल डी टू ओ का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, और प्लूटोनियम का, प्लूटोनियम का भारी जल और ग्रेफाइट का प्रयोग मंदक के रूप में किया जाता है। मंदक का, हाँ, ग्रेफाइट भी करते हैं, ग्रेफाइट, ठीक है, ग्रेफाइट और भारी जल का प्रयोग मंदक के रूप में। मानव समूह संबंधित है, मानव समूह संबंधित है, बताइए। लाइक करते जाइए, लाइक शेयर, लाइक शेयर करते जाना है। क्वेश्चन नंबर 38, इसका सही आंसर होगा यह फाइलम कॉर्डेटा के अंतर्गत क्लास मैमेलिया से, ठीक है, मैमेलिया से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी मच्छरों द्वारा नहीं फैलती? इनमें से कौन सी बीमारी मच्छरों द्वारा नहीं फैलती? क्वेश्चन नंबर 39, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी निंद्रालु व्याधि, ये मच्छरों से नहीं होता है, ठीक है। जब कोई वस्तु पूरी तरह पानी में डुबो दी जाती है तो उसके भार में आधा भाग की कमी हो जाती है, वन बटा पाँच, ठीक है। वस्तु का घनत्व क्या है? क्वेश्चन नंबर 40, घनत्व बराबर द्रव्यमान बता बटा आयतन, है ना, घनत्व, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटा आयतन, ठीक है, द्रव्यमान बटा आयतन, तो एक बटा एक बटा पाँच, एक बटा एक बटा पाँच, तो ये कितना हो जाएगा बाबू? ये हो जाएगा पाँच, है ना, ऑप्शन बी ये पाँच हो जाएगा। बैगनी रंग के प्रकाश की तरंग, बताइए, कहा जा रहा है कि बैगनी रंग के प्रकाश की तरंग लंबाई है 41, का सही आंसर होगा 0.4 माइक्रोन। जब एक साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाता है तो का सही आंसर होगा इसकी त्रिज्या बढ़ जाती है, ठीक है, इसकी त्रिज्या बढ़ जाती है। साबुन के घोल में बुलबुले क्यों बनते हैं बाबू? इसलिए बनते हैं कि जल में साबुन घोलने पर उसका पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, इसलिए बनते हैं। एमरी है, एमरी है, देखिए इसका सही आंसर होगा अशुद्ध कोरंडम और आयरन ऑक्साइड का मिश्रण। निम्नलिखित में से कार्बनिक यौगिक है, इनमें से कार्बनिक यौगिक है। क्वेश्चन नंबर 44 क्लोरोफॉर्म, ठीक है, chloroform C H, C L three, C H C L three, C H C L three कार्बनिक यौगिक है। इसका उपयोग किस लिए किया जाता है? ये आ, मुख्य रूप से चिकित्सा के क्षेत्र में क्लोरोफॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, निश्चेतक के रूप में किया जाता है। क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म जो है किसी को सुंघा करके देखिएगा क्या होता है। क्वार्ट्ज घड़ियां किस सिद्धांत के अनुसार कार्य करती है? दाब विद्युत प्रभाव, ठीक है। छूतग्रस्त गाय का दूध किस बीमारी को फैलाता है? 47 तपेदिक, ठीक है, तपेदिक। पौधे के पोषण के लिए 16 तत्व आवश्यक होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पादप पोषण के लिए आवश्यक नहीं है? 47 कोबाल्ट। पौधे मृदा से अपना भोजन प्रायः किस अवस्था में प्राप्त करते हैं? क्वेश्चन नंबर 48 का सही आंसर होगा बिलियन। हीरे की खनिजीय बनावट इनमें से कौन सा है? कौन सी? 49 कार्बन, ठीक है, कार्बन। जब टीवी का स्विच ऑन किया जाता है तो क्या होगा? बड़ा ऑप्शन है, अच्छे से देखिए। देखिए इसका सही आंसर होगा ध्वनि तुरंत सुनाई देती है लेकिन दृश्य, एक मिनट, जब टीवी का स्विच ऑन किया जाता है तो है ना, इसमें दृश्य, हम्म, ऑप्शन बी होगा, दृश्य तुरंत शुरू हो जाता है लेकिन ध्वनि बाद में सुनाई देती है, क्योंकि ध्वनि प्रकाश की अपेक्षा कम वेग से चलती है। ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ये ठीक है। हम लोगों को अनुभव नहीं होता है लेकिन हम लोगों को दृश्य पहले दिखता है, क्योंकि हमें पता है कि लाइट की स्पीड जो है, लाइट की स्पीड ज़्यादा होती है और साउंड का स्पीड जो है वो कम होता है। इसीलिए जब बिजली कड़कती है, है ना, जब आसमान में बिजली कड़कती है तो हम लोगों को पहले चमक उसका दिखाई देता है, है ना, और इसके बाद कुछ देर बाद आवाज सुनाई देती है। ओके, हाँ ठीक है, तो बी कर लीजिएगा करेक्ट इसको। तो ये था बाबू आज का साइंस का 50 महत्वपूर्ण प्रश्न। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर करते जाइएगा और सभी दोस्तों को बताइए इस क्लास के बारे में और ग्यारह बजे फुल लेंथ टेस्ट के बारे में। और अनअकैडमी पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, अनअकैडमी पे भी बहुत सारे फ्री क्लासेस दे रहा हूँ। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कीजिए, इसके बाद उसमें BPSC कैटेगरी सेलेक्ट कीजिए और अभिमन्यु सिंह मेरा नाम आएगा, फॉलो कर लीजिएगा। ये शाम सात बजे अभी तुरंत ये क्लास आएगा फुल लेंथ टेस्ट का, वहाँ पर भी बस आपको करना क्या है, इस क्लास को अनलॉक करने के लिए एक कोड डालना है जिसका नाम है ए बी एच टेन। ये लिखिएगा तो बिल्कुल फ्री में क्लास अनलॉक हो जाएगा, ठीक है। ए बी एच टेन लिखने पर बिल्कुल फ्री में क्लास अनलॉक हो जाएगा। तो इस क्लास में जरूर आइए, मिलते हैं फिर। और Telegram Group को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है। Telegram Group का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। चलिए मिलते हैं। कैसा लगा आप लोग अपना फीडबैक कमेंट में लिख दीजिएगा, ठीक है, अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा आप लोग। चलिए मिलते हैं फिर। लिंक नीचे दिया हुआ है टेलीग्राम का।